हेलो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं Ibps Guruji और आज मैं आपको बताने वाला हूं top ten reason that you must have to install Aarogya Setu app on your mobile phone. Aarogya Setu app government of India ने बनाया है और ये गूगल और Apple Store दोनों पे अवेलेबल है। ये ऐप ग्यारह भाषाओं में अवेलेबल है और आप इसको डाउनलोड ज़रूर कर ले क्योंकि ये आपकी सेफ्टी के लिए ऐप बनाया गया है। ठीक है, तो Aarogya Setu app बेसिकली आपके लोकेशन और ब्लूटूथ हिस्ट्री पे काम करता है और आपको आइडेंटिफाई करके देता है कि आप लो रिस्क इन्फेक्शन जोन में हो या हाई रिस्क इन्फेक्शन जोन में हो, तो आपको अलर्ट रहना है उसकी वजह से। आपको ये भी बताता है कि COVID-19 की अभी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। प्लस आपको हेल्पलाइन नंबर मिल जाता है, प्लस आपको सेल्फ असेसमेंट टेस्ट मिल जाता है। तो यही सारी चीज़ों को लेके आपको Aarogya Setu मस्ट इंस्टॉल करने वाला ऐप बन जाता है। तो मैं आपको दस रीज़न देखने वाला, देने वाला हूँ कि ये ऐप क्यों इंस्टॉल करना चाहिए। तो सबसे पहला रीज़न है कि टू आइडेंटिफाई your zone. ये ऐप आपका लोकेशन और ब्लूटूथ हिस्ट्री लेके आपके नियर बाय एरिया को स्कैन करके बताएगा कि आपके नियर बाय एरिया में, मतलब आप जिस लोकेशन पे अभी हो तो आपके नियर बाय एरिया में COVID-19 पेशेंट पेशेंट कोई है कि नहीं, अगर है और कितने केसेस है पॉजिटिव, तो आपको ये अलर्ट मतलब <clears throat> आपको बता देगा कि आप लो रिस्क इन्फेक्शन जोन में हो या हाई रिस्क इन्फेक्शन जोन में हो। तो आप उसके उसके बाद अपना सेल्फ प्रोटेक्शन ले सकते हो, अपना सेल्फ केयर कर सकते हो ज़्यादा। दूसरी चीज़, ये आपको अलर्ट देता है, मतलब आज तो आप पॉजिटिव जोन में हो, मतलब लो रिस्क इन्फेक्शन जोन में हो, बट कल को अगर ये जोन ही इन्फेक्टेड हो जाता है और आप लॉकडाउन की स्थिति में हो तो आपको ज़्यादा ना पता हो, तो ये आपको अलर्ट दे देगा, ये ऐप आपको अलर्ट देगा कि आपका जोन अब मॉडरेट रिस्क में है या फिर हाई रिस्क में है, तो आप घर से बाहर ना निकले, हाथ धोएं बारी बारी, और जो भी डूज एंड don't dos है वो आपको इन्फॉर्म करेगा। तीसरा है आपको सेल्फ असेसमेंट टेस्ट, यानी आप लॉकडाउन पीरियड में हो, घर पे हो, आपको आ, कुछ प्रॉब्लम हो रही है मेडिकली, आपकी तबीयत ख़राब हो रही है, तो आप एक सेल्फ असेसमेंट टेस्ट दे सकते हो। इसके द्वारा आप ये जान पाओगे कि आपको कोरोना COVID-19 पॉजिटिव हो कि नहीं या फिर आपको चांसेस है कि नहीं। ठीक है, आपको यह सवाल पूछेगा, आपको उसके सही सही आंसर देने हैं और ये काफ़ी अच्छे से काम करता है। चौथा पॉइंट है सेफ्टी मेजर्स अगेंस्ट COVID-19। आपको ये ऐप में गवर्नमेंट द्वारा दिए गए सेफ्टी मेजर्स पॉइंट बताए गए हैं कि आपको क्या करना चाहिए इस महामारी की सिचुएशन में, ठीक है। आप कोई और थर्ड पार्टी Website विजिट करते हो और वहाँ पे कुछ फालतू का लिखा होता है, ये गवर्नमेंट की Website और ऐप है तो यहाँ पे आपको एश्योर्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। पांचवा लिस्ट है डूज एंड don't dos. इस महामारी वाली सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उसका डिटेल लिस्ट दिया है, तो आप वहाँ जाके आसानी से समझ सकते हो उसको। छठा है COVID-19 इंफॉर्मेशन, मतलब आ, ये थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है, उसको इग्नोर करना। COVID-19 की इंफॉर्मेशन एश्योर्ड इंफॉर्मेशन चाहिए, मतलब आप किसी और को सुनोगे, किसी और Website पे जाओगे वो फॉल्स इन्फॉर्मेशन देगा, व्हाट्सएप पे मैसेज आए वो फॉल्स इन्फॉर्मेशन देगा, बट ये गवर्नमेंट की ऐप है तो यहाँ पे टोटल एक्यूरेट 100% गवर्नमेंट के रिकमेंड से ही और डॉक्टर के ही रिकमेंड से ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है और वो 100% आपको बेनिफिट के लिए है, ठीक है। तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहीं पे मिल जाएगी। सातवां पॉइंट प्राइवेसी, मतलब आप कोई और ऐप इंस्टॉल करते हो, कोई और Website विजिट करते हो और वो अपना डेटा चुरा ले, तो यहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला है। ये गवर्नमेंट की ही ऐप है और गवर्नमेंट अपना डेटा, आपका डेटा संभाल के रखेगी और उसका कोई मिसयूज़ नहीं होगा। आठवां पॉइंट COVID-19 के रिलेटेड अपडेट्स, मतलब मान लो कि कल के उठ के कुछ नया अपडेट आता है तो आपको इस ऐप में सबसे पहले बता दिया जाएगा। गवर्नमेंट से कोई नई गाइडलाइंस आती है, कोई लॉकडाउन कब ख़त्म होगा, कब एक्सटेंड हो रहा है, कितनी सर्विसेज एसेंशियल है, वो सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगा। Ninth point, total COVID nineteen positive cases in India. अब काफ़ी लोगों को पता ही नहीं कि टोटल केसेस इंडिया में कितने हैं, या फिर वो कोई भी रफली Website या यूट्यूब या कहीं पे भी विजिट कर लेता है और वो मतलब मिस लीडिंग फिगर्स को आइडेंटिफाई और देखता रहता है। तो अगर आपको गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया फिगर एग्जैक्ट गवर्नमेंट Website से जानना है तो वो यहाँ पे अवेलेबल है कि COVID nineteen positive patient patient India में कितने हैं, इन्फेक्टेड कितने हैं, कितने रिकवर्ड हुए हैं और कितने डेड हो चुके हैं, ठीक है। और दसवां है ई पास। ई पास मतलब मान लो कि आपको इमरजेंसी, आपके घर में इमरजेंसी सिचुएशन आन पड़ी, कोई को ना करे किसी को ऐसा हो, बट आन पड़ी तो आप क्या करोगे, तो आपको ये ई पास लेके आप ट्रैवल कर सकते हो। अगर आपको पास मिलता है तो कोई एक स्टेट ट्रेन ट्रैवल या फिर बस ट्रैवल या फिर मतलब जो भी आपको अनुमति दे उसके हिसाब से। तो ये थे 10 पॉइंट और डेफिनेटली आपको अपने सेफ्टी मेजर के लिए ये ऐप इंस्टॉल करनी चाहिए। ऐप आप जैसे ही डाउनलोड करोगे और ओपन करोगे तो आपको ये स्क्रीन देखने को मिलेगी, 11 लैंग्वेज मिल जाएगी, आप इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज का चुनाव कर सकते हो। नेक्स्ट स्क्रीन पे जाओगे तो आपको ये स्क्रीन मिलेगी, उसके नेक्स्ट स्क्रीन में आपको ये स्क्रीन मिलेगी, उसके नेक्स्ट स्क्रीन में आपको ये मिलेगी, ये स्क्रीन मिलेगी नेक्स्ट, और नेक्स्ट ये data and terms and service and privacy policy, आप इसको ज़रूर पढ़ लेना।
अगला स्क्रीन पे जाओगे तो आपको पूछेगा कि आपके पास परमिशन मांगेगा, परमिशन दे देना लोकेशन की, और आपको थोड़े सवाल पूछे जाएंगे, वो डिटेल इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद आपको ये आइडेंटिफाई करके देगा कि आप low risk of infection zone में हो या हाई रिस्क वाले में हो या मॉडरेट रिस्क वाले में हो, ठीक है। फिर यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें अवेलेबल है, maintain social distance, take self assessment test. आप ऐसे सेल्फ असेसमेंट टेस्ट भी दे सकते हो, जैसे कि ये क्वेश्चन है, आपको इनमें से आंसर देना है कि आपको कफ है, फीवर है, डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग है या फिर कुछ ऊपर में से कोई भी एक नहीं, ठीक है। आपको रेगुलरली अपडेट मिलता रहेगा, आपको सेल्फ असेसमेंट टेस्ट यहाँ से दे पाएंगे, COVID-19 अपडेट यहाँ से मिल जाएगा। तो COVID-19 केसेस के लिए अपडेट के लिए यहाँ से मिल जाएगा, जैसे कि COVID-19 केसेस ओवरव्यू में ऑल ओवर इंडिया में इतने केसेस हैं और आ, मैं गुजरात से बिलोंग करता हूँ तो यहाँ पे केसेस इतने हैं, और ये अपडेट हुआ था तीन घंटे बारह मिनट पहले सत्रह तारीख को, ठीक है। और ये है Aarogya Setu app के मतलब स्टेट वाइज रिपोर्ट आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो दोस्तों इस सिचुएशन में Aarogya Setu मस्ट इंस्टॉल करना ऐप बन जाता है। मुझे उम्मीद है कि आप अपना ध्यान रख रहे होंगे और ये ऐप इंस्टॉल ज़रूर कर देंगे। अब तक नहीं किया होगा तो अब ज़रूर से कर देंगे। आपको ऐप डाउनलोड करने की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा है तो, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। कुछ अच्छी बातें हैं तो उसको शेयर करना ज़रूर बनता है, और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना ताकि मैं कोई भी नया वीडियो लाऊं तो आपको उसको तो आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। बाकी Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मैं सबसे ज़्यादा एक्टिव होता हूँ, और Telegram पे भी जुड़ सकते हो, वहाँ पे मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करता रहता हूँ। धन्यवाद।